तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. शुरू करते हैं गाइस अपनी बातों को हम लोग सबसे पहले रॉब वैन डैम यानी कि RVD से। तो भाई RVD क्या साल 2024 के अंदर एक बार फिर से WWE के अंदर हमें देखने को मिल सकते हैं, क्या उनकी अपीयरेंस हो सकती है? तो इसका आंसर है श्योर, जी हाँ ये चीज़ होगी। ये किसने कहा है? ये खुद कहा है RVD यानी कि रॉब वैन डैम ने, जब उनसे एक ट्विटर यूजर ने ट्वीट करके पूछा, कहते हैं hey Rob, are you gonna do a few WWE appearances in 2024? सवाल था कि क्या 2024 के अंदर हमें आपके कुछ अपीयरेंस WWE के अंदर देखने को मिल सकते हैं, कुछ यानी एक से ज़्यादा। इसका कोट रिप्लाई करते हैं Rob Van Dam and answer करते हैं एक मैसिव यस के साथ, कहते हैं श्योर, कहते हैं कि जी हाँ पक्का। इसका मतलब है कि आपको RVD WWE wrestlemania 40 के अंदर भी देखने को मिल सकते हैं। मे भी हो सकता है कि बैस इन बर्लिन में, मे भी हो सकता है कि पोर्टोरिको में कोई शो वहाँ पे देखने मिल जाए, मे भी हो सकता है कोई यूके का शो हो वहाँ पे देखने को मिल जाए, मे बी सऊदी वाले में, या फिर मे बी रॉ स्मैकडाउन कहीं पे भी। तो अभी के हिसाब से कहते हैं कि हाँ भाई हो सकती है मेरी अपीयरेंस। तो ये कहाँ होगा अब आपके गेसेस क्या हैं कमेंट करके बताना। इसको लेके कोई अपडेट वगैरह तो आई नहीं है, लेकिन RVD ऐसा क्लेम करते हैं तो देखना होगा भाई ये इतना श्योर होके क्यों कह रहे हैं। अभी करंट सीन देख के तो नहीं लगता है कि WWE के पास कोई ऐसा स्लॉट है RVD वगैरह के लिए, बट you never know, वही वाली सीन है भाई रेसलिंग में, everything is unexpected, expect the unexpected. तो नेवर से नेवर देखते हैं भाई क्या होता है। आपको क्या लगता है RVD को आना चाहिए WWE के अंदर वापस, एंड आएंगे भी तो किस कैपेसिटी में, रसल करने के लिए या फिर कुछ और? आपको क्या लगता है कमेंट करके आप लोग अपने थॉट्स एंड गेसेस लिख के बता सकते हो। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं Rock, Cody, Roman and Rollins के स्मैकडाउन सेगमेंट के बारे में। तो भाई स्मैकडाउन के मेन इवेंट में, मेन सेगमेंट में हमें चारों देखने को मिले, जिसके बाद मैच कंफर्म होता है रेसलमेनिया नाइट 1 के लिए Roman and Rock versus Cody and Rollins का। ये टैग टीम मैच होगा। अब ऐसे में भाई इस सेगमेंट को लेकर कुछ अपडेट्स मैं आपको बता दूं। कहा गया है the main event segment for SmackDown was originally supposed to go longer with a supposed brawl taking place. However, Fox would not let them do go over Uh, let them go over the time slot allotted. WWE internally faced some resistance with the network due to this segment and its scheduling. तो बताया ये जा रहा है कि जो मेन इवेंट का सेगमेंट हुआ Rock, Roman and Cody Rollins का, ये प्लान था कि भाई ये एंड होगा थोड़ा और लंबा जाके एंड एंड में हमें ब्रॉल देखने को मिलेगी। मैंने आपको पहले भी बताया कि भाई वहाँ पे गार्ड्स थे तो पक्का कुछ ना कुछ प्लान होगा, वो गार्ड ऐसे मुंह दिखाने के लिए थोड़ी खड़े हैं भाई, WWE है तो फॉर श्योर कुछ ना कुछ होगा। एंड थप्पड़ भी पड़ा था तब तो ब्रॉल होना ही चाहिए था, लेकिन टाइम कट करा गया एंड उसकी वजह से ब्रॉल ही हमें देखने को नहीं मिला। एंड ब्रॉल भाई एक बहुत ही मैसिव चीज़ है किसी भी मैच फ्यूड को प्रमोट करने के लिए, तो ऐसे में ब्रॉल जो होने वाला था वो नहीं हुआ because fox जो है WWE को टाइम स्लॉट से ऊपर नहीं जाने देती है। अब पहले जो है यूएस नेटवर्क पे WWE थी, मतलब अभी भी है रॉ, स्मैकडाउन भी पहले वहाँ पे था, लेकिन जब था तो वो साढ़े सात में स्मैकडाउन खत्म होता था, साढ़े पाँच साढ़े सात में खत्म होता था, साढ़े पाँच से शुरू होके। तो कभी कभी WWE एक्सटेंड भी करती थी स्मैकडाउन को पाँच मिनट दस मिनट। मैंने, मैं बता रहा हूँ भाई अभी से दो तीन साल पहले मंडे नाइट रॉ आधे आधे घंटे तक ऊपर गई है भाई, आधे आधे घंटे तक, मजाक नहीं कर रहा हूँ, साढ़े आठ में खत्म होना था, नौ बजे तक जाता था, लेकिन यहाँ पे फॉक्स अलाउ नहीं कर रहा, इसलिए भाई एक बहुत मैसिव चीज़ नहीं हो पाई, जो कि आई थिंक गलत है, कुछ ना कुछ इसका जुगाड़ होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि John Cena and the Rock को लेके। तो भाई क्या John Cena ने टीज करा है रॉक को लेके कुछ? क्या John Cena wrestlemania 40 में आने वाले हैं, जो कि हमें पता है कि अब आएंगे, ऑलमोस्ट कंफर्म फ्री है, तो, तो क्या वो रॉक के साथ कुछ कर सकते हैं, I mean rock के साथ इन्वॉल्व हो सकते हैं, या फिर क्या वो कोडी को हेल्प कर सकते हैं जो कि ऑलरेडी पहले से रूमर्ड है। तो मैं आपको बता दूं John Cena इंस्टाग्राम पे पोस्ट करते हैं, ये आप देख सकते हो, सिंपल एक पता नहीं क्या ये कहीं गेट वेट पे लगा हुआ कोई साइन है या फिर कुछ तो है साइन बोर्ड टाइप का, यहाँ पे लिखा गया बॉटम ऑफ the rock. अब ये रॉक वाली चीज़ पोस्ट करना जस्ट स्मैकडाउन के बाद काफ़ी कुछ इंडिकेट करता है, एंड स्पेशली wrestlemania 40 के दिन वो फ्री भी होने वाले हैं, ऐसा कहा है रेसलमेनिया के पहले, अ, अभी, अ, मतलब John Cena ने कि वो फ्री होंगे एंड उस दिन भी फ्री होंगे। तो अभी के हिसाब से भाई John Cena most likely WrestleMania में हमें देखने को मिलेंगे ही, एंड रॉक वगैरह को लेके कुछ टीज डाल रहे हैं तो क्या पता हो भी सकता है। लेकिन फिर भाई वही बात आती है कि John Cena के इंस्टा पोस्ट ज़्यादा कुछ ऐसे लॉजिक नहीं बनाते हैं, लेकिन जब ये बात डब्ल्यू डब्ल्यू पे आती है, डब्ल्यू डब्ल्यू को लेके कुछ पोस्ट करते हैं तो वो चीज़ थोड़ी बहुत तो सेंस बनाती है। अब देखते हैं क्या होता है यहाँ पे John Cena इन्वॉल्व होते हैं या नहीं। मेरे हिसाब से वो नहीं भी इन्वॉल्व होंगे तो सही रहेगा, because I think Rollins enough है इस चीज़ को प्रॉपर इक्वल करने के लिए। अभी के हिसाब से आपको क्या लगता है होने चाहिए John Cena इन्वॉल्व या फिर नहीं, कमेंट करके बताना। बाकी John Cena ने ये इंस्टा पे पोस्ट करा था तो ये टीज तो पक्का है, अभी let's see ये होता है या फिर नहीं होता है, John Cena इन्वॉल्व होते हैं या फिर नहीं होते हैं। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि Tiffany Stratton को लेके। तो भाई टिफी टाइम आपको देखने को मिल सकता है टोरंटो के अंदर मनी इन द बैंक 2024 में, जिसका पोस्टर रिसेंटली अपडेट भी हुआ, मैंने आपको दिखाया भी। अब अभी के हिसाब से भाई मैं आपको बता दूं कि जो Tiffany Stratton है वो फेवरेट है women's, uh, money in the bank match जीतने के लिए, एंड वो उस मैच को जीत के मोस्ट लाइकली इसी साल यानी 2024 के अंदर ही आपको जो है भाई टाइटल भी जीतते हुए दिखेंगी। ये एक्चुअल अपडेट है कि टिफनी शायद साल एंड होते होते एक चैंपियनशिप कैरी करेंगी, जिस तरीके का उनको रिसेंट में रिएक्शन मिला है स्पेशली एलिमिनेशन चेंबर ऑस्ट्रेलिया के अंदर, जितना लोग उनको परसीव कर रहे हैं अच्छे तरीके से भाई, वो देख के लगता है कि डब्ल्यू डब्ल्यू भी इन पे हाई होप पक्का रख रही होगी। एंड इनका भाई मैं आपको बता दूं कि डब्ल्यू डब्ल्यू पहले ना इन पे बिलीव नहीं कर रही थी इतना, स्टार्टिंग में इनको रिजेक्ट करा गया था इनके ट्राई आउट्स में ही, लेकिन डब्ल्यू डब्ल्यू ने I think बहुत सही करा इनको वापस मौका दे के एंड डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर आई। एंड अभी जिस तरीके से परफॉर्म कर रही है भाई, फैंस इतना ज़्यादा पसंद कर रहे हैं कि पूछो ही मत। अभी रिसेंट मैंने इनकी वीडियो भी देखी, किसी कैंसर से पीड़ित बच्चे को गले वले लगा रही थी, कुछ ऐसा काफ़ी होलसम कॉन्टेंट था वो। तो अभी के हिसाब से भाई टिफनी को वो सारे फैंस भी मिल रहे हैं जो कि उनको आगे एक टॉप फ्यूचर स्टार या फिर मेगा स्टार बनने में हेल्प करेंगे। एंड ये जो एंटिक्स ये जो चीज़ें हैं जो कोडी रोड्स ने भी करी है वो टिफनी भी धीरे धीरे करने लगी हैं। बताया जा रहा है कि 2024 एंड होने से पहले आपको टिफनी एक विमेंस चैंपियनशिप कैरी करते हुए देखते, देखने को मिल सकती है। एंड ये हो सकता है मनी इन द बैंक से, तो मनी इन द बैंक वही जीतने वाली है। चेल्सी ग्रीन भी काफ़ी फेवरेट है कि वो जीत सकती हैं, लेकिन अभी के हिसाब से डब्ल्यू डब्ल्यू टिफनी को ऊपर रखती है चेल्सी ग्रीन से थोड़ा ज़्यादा। अभी दोनों अच्छी कॉम्पिटिटर है अगर एक दूसरे से कंपेयर करो तो, लेकिन टिफनी का पलड़ा थोड़ा सा ज़्यादा भारी दिख रहा है अगर हम लोग मनी इन द बैंक वगैरह को कंसिडर करें and money in the bank क्या गारंटी करता है उसको कंसिडर करें तो देख के यही कुछ बताया जा रहा है।
आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में, जो कि है अभी current W W top merch sellers को लेके। स्पेसिफिक टू टी शर्ट की बात हो रही है यहाँ पे कि भाई कौन से हैं top ten current merch sellers specific to T shirt and ये है दस मार्च की अपडेट। नंबर वन पे आपको कोडी रोड्स देखने को मिल जाएंगे। अभी कोडी की नई मर्च वगैरह रिलीज़ हुई, मैंने देखा था, तो इसलिए कोडी टॉप पे है यहाँ पे, उनकी सेल्स अच्छी हुई होगी। एल ए नाइट है नंबर टू पे, जो कि थोड़ा सा शॉकिंग है मेरे लिए क्योंकि टीवी टाइम कम हुआ एल ए नाइट का, बट स्टिल जो मर्च है वो अच्छी बिक रही है इनकी। ये टी शर्ट की बात हो रही है सिर्फ और सिर्फ। उसके बाद नंबर थ्री पे आपको आपके head of the table tribal chief Roman Reigns देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पे आप लोग देख सकते होगे। Then number four पे है best in the world C M Punk and मैं अज्यूम कर सकता हूँ इनकी वो वाइट वाली टी शर्ट होगी एंड वही जो उनकी रेट्रो टी शर्ट है वही वाली होगी। नंबर फाइव पे है people's champ the Rock. Rock की I don't think इस हफ्ते कोई नई मर्च चाहिए, अगर आएगी नेक्स्ट तो ये शायद बहुत जल्दी ऊपर चले जाएंगे। और उसके बाद नंबर सिक्स पे है जे उसो यीट। अब ये यीट वाली ही टी शर्ट होगी मोस्ट लाइकली। नंबर सिक्स पे आपको यहाँ पे जे उसो देखने को मिलेंगे, जो कि जिमी उसो को फेस करेंगे रेसलमेनिया में। देन है सेथ रॉलिंस नंबर सेवन पे एंड उसके बाद आपको एट पे देखने को मिल जाएंगे जिमी उसो। इनका जे उसो से ही मैच होगा। अब इनकी नो यीट वाली है या फिर कौन सी है वो मुझे नहीं पता, लेकिन जिमी उसो भी है टी शर्ट वाली लिस्ट में नंबर एट पे। देन है नाइन पे ड्रू मैकेंटायर। मैकेंटायर भाई थोड़े और ऊपर होने चाहिए थे मेरे हिसाब से, लेकिन ठीक है, शायद इनकी भी नई मर्च नहीं आई है। एंड टेन पे है लिव मॉर्गन, इकलौती फीमेल सुपरस्टार जो कि टॉप टेन में है टी शर्ट वाले सेक्शन में। एंड ऑब्वियसली भाई टी शर्ट सबके अटायर में नहीं है, लिव मॉर्गन में है, तो इसलिए लिव मॉर्गन टॉप टेन में नंबर टेन पे हैं। तो यहाँ पे भाई ये है आपकी टॉप टेन की लिस्ट। नंबर टेन से देख लो, टेन पे है लिव मॉर्गन, नाइन पे मैकेंटायर, एट पे जिमी उसो, सेवन पे रॉलिंस है, सिक्स पे जे उसो, फाइव पे रॉक है, फोर पे सीएम पंक, थ्री पे रोमन रेंस, टू पे एलए नाइट, नंबर वन पे है कोडी रोड्स। तो अभी के हिसाब से भाई यह है करंट अपडेटेड लिस्ट डब्ल्यू डब्ल्यू के टॉप टी शर्ट सेलर्स की दस मार्च की बात हो रही है यहाँ पे। अभी के हिसाब से गाइस इस वीडियो के लिए कुछ अपडेट्स है। आई होप आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो। मिले तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को आने वाले टाइम के अंदर। और भी ऐसी W W news rumour update सब कुछ पाने के लिए फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक है डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपने नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।